पशुपालक भाई नमस्कार। आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरीके से आप अपने भैंस का दूध घरेलू तरीके से भरा सकते हो, बढ़ा सकते हो। ठीक, मैं आपको बताना चाहूँ, साथ साथ आपके जो घर में जो अनाज है आपको उसी से दूध बढ़ेगा, कहीं मार्केट से कोई सामान खरीदने की ज़रूरत नहीं है पशुपालक भाइयों। तो क्या फॉर्मूला है मैं आपको बताऊंगा, साथ साथ आपको बताऊं आप किस तरीके से कितनी मात्रा में देना है, कितने दिन तक देना है, जिससे आपके पशु अगर दुबली पतली भी है वो मोटी हो जाएंगी। साथ साथ अगर आपकी भैंस का दूध कम हो रहा है और दूध देना स्टार्ट कर देंगे, अगर वो भैंस आपकी गाभन है तो बहुत ही बेहतरीन बात है, आपके पशु का अडर बढ़ेगा। और साथ साथ आपके पशु का दूध अगर दे रही है, दुधारू भैंस है आपके पास, तो वो दूध उसका इंक्रीज यानी दूध उसका बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो क्या फॉर्मूला मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। और आप चैनल पहली बार आए तो प्यारा से लाइक कर दें, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट जरूर करें आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, आप कुछ जानते हो तो प्लीज़ आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो देखिए पशुपालक में हम बात करते हैं सोयाबीन। आप सोयाबीन को तो जानते हैं, हर किसी के घर में सोयाबीन उपलब्ध होता है, किसान भाइयों के घर में सोयाबीन 80% किसान भाइयों के घर में सोयाबीन जरूर होता है। सोयाबीन कौन सी फसल होती है मैं आपका स्क्रीन पर शो करना चाहता हूँ। सोयाबीन एक तरह से मैं आपको बता दूँ दलियन दलिया की फसल है। मैं आपको बता दूँ जिसका दलिया होता है सोयाबीन का, आप जानते हो कि बहुत सारे प्रोडक्ट यूज़ होते हैं सोयाबीन का। कोई सोयाबीन का दूध निकालता है, कोई सोयाबीन का तेल निकालता है, तो बहुत सारी चीज़ ऐसे होते हैं कि सोयाबीन का सब कुछ निकाला जाता है। तो मैं आपको बता दूँ पशुपालक भाइयों कि सबसे पहले आपको लेना सोयाबीन कितनी मात्रा में, 10 केजी मात्रा आपको सोयाबीन लेना है पशुपालक भाइयों। और आपको क्या करना है पशुपालक, गेहूँ, गेहूँ हर किसी के घर में होता है पशुपालक भाइयों। आपको गेहूँ की मात्रा लेनी है मात्र 5 किलो, ठीक पशुपालक भाइयों। और आपको एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, कम से कम आपको 3 किलो मीठा गुड़ लेना है पशुपालक भाई। गुड़, वही गुड़ जो हम लोग खाते हैं, वही गुड़ जो हम लोग गाय भैंस को भी देते हैं, आपको वही गुड़ लेना। और आपको मेथी का दाना कितना लेना है, आधा किलो मेथी का दाना लेना है पशुपालक भाइयों। और आपको क्या करना है पशुपालक भाई, और इसमें आपको 10 के जी मक्का, पीली मक्का हो या सफ़ेद मक्का हो या आपके पास कोई सा भी मक्का हो, या हो सकता है आपके पास जौ हो मक्का ना हो, लेकिन मैं आपको बोलूँगा आपके पास मक्का होना जरूरी है। तो ये जो हमारे पास मात्रा होगी पशुपालक, आप इस मात्रा को क्या करो, अच्छे से पहले आप किसी भी मशीन पे जाके, जो आटा चक्की की मशीन होती है वहाँ पे जाके आप इसको अच्छे तरीके से दलिया बनवा लें, इनके छोटे छोटे दाने बनवा लें, दाने टुकड़े में डलवा लें। अब जब ये हो जाए तैयार, आप बात करते हैं अब इसको देना कैसे। देखिए पशुपालक भाइयों, देना किस तरीके से, आप आधा किलो इसको दलिया को लो, आप इसको अच्छे तरीके से पकाओ। आप जो भी फीड दे रहे हो आप उस फीड को दो, उसमें कोई कटाई कटौती आप मत करो, आप कतई कुछ भी मत करो। आप जो फीड अप्लाई करो उस फीड को दो। और मैं जो आपको फॉर्मूला बता रहा हूँ, आपको घर का फॉर्मूला बता रहा हूँ, आप मात्र आधा किलो से स्टार्ट करना। आप इसको सुबह में क्या करना, आधा किलो दलिया बनाना है और दलिया आधा किलो जब बन जाए आपका अच्छे तरीके से, आपको इसमें साधारण से 100 ग्राम गुड़ ऐड कर देना और अच्छे तरीके से मिक्स कर। जब आपकी गाय या उस, या भैंस पूरा अच्छे तरीके से खाना पीना खा चुकी है, आपको ये दे देना आधा किलो। जब आप दे दोगे और जब आप शाम में दूध निकालो, अगर आपने सुबह में इस चीज़ को अप्लाई किया है और शाम में जब दूध निकालोगे, आपका भैंस का दूध 100% दूध बढ़ा हुआ मिलेगा। आप इस दूध को नाप लेना, तौल लेना, ये मेरी गारंटी आप अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो पशुपालक भाइयों।
आपने सुबह में आधा किलो दिया, फिर आपने शाम में आधा किलो दिया, आपका दूध बढ़ रहा है। दो दिन बाद, यानी कि आज आपने दिया, कल भी दिया, दो दिन बाद आपको क्या करना है, इसकी मात्रा कर, कितनी कर देनी है, साढ़े सात सौ ग्राम कर देना है। साढ़े सात सौ ग्राम आपको मात्रा करना है। जब आपकी पशु गाभन हो तब आपको साढ़े सात सौ ग्राम की मात्रा इसको कर देनी है पशुपालक भाइयों। और आप इसको रेगुलरली आप अप्लाई कर सकते हैं, एक महीना, दस दिन, पंद्रह दिन, आप अपने हिसाब से दे सकते हैं पशुपालक भाइयों। जब आपकी नई ब्यात की है गाय या भैंस, आप नई ब्यात को कम से कम एक महीना तक इस चीज़ को अप्लाई ना करें, या फिर आप कम से कम कोशिश करें कि बीस दिन के बाद ही ये चीज़ को आप अप्लाई करें पशुपालक भाइयों। इससे आपके पशु का दूध बहुत अच्छे तरीके से बढ़ेगा। अगर आपकी कटरी कटरियाँ हैं, अगर आप चाहते हो जो हमारी बछड़ियाँ हैं, जो हमारी कटरियाँ हैं, वो जल्दी ग्रो करें, आप इनको ऊपर अप्लाई कर सकते हैं इस फीड को। इनसे बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, क्योंकि देखिए पशुपालक भाइयों, सोयाबीन पूरा तिलहन चीज़ है, जिसको हम लोग बोलते हैं तिलहन चीज़ बोलते हैं, इसको तेल की मात्रा इसमें अधिक होती है सोयाबीन में, विटामिन की मात्रा अधिक होती है, साथ साथ इनके बहुत ज़्यादा दाल वाल दाल वाली चीज़ है और पशुपालक बहुत ही अच्छा इससे ग्रोथ होता है हमारे पशुओं का। और जो हमारी पशु गाभन होती है उनके ऊपर बहुत अच्छा इनका इफेक्ट पड़ता है, यानी कि बहुत ज़्यादा, यानी कि इनको बहुत ही बेहतरीन तरीके से ट्रीटमेंट, यानी कि जो मेडिसिन होती है इनको अच्छा लगता है। और जो गाय कम दूध देती है, भैंस कम दूध देती है, दूध इनका बढ़ जाता है। तो आप इस फॉर्मूले को रेगुलरली आप यूज़ कर सकते हैं पशुपालक भाइयों। महीने में आप कोशिश करें कि बीस दिन तक आप इस फॉर्मूले को ज़रूर दें। अगर आपकी गाय सात महीने की गाभन हो चुकी है, भैंस अगर सात आठ महीने गाभन है, अगर आपके पास ये चीज़ अवेलेबल है पशुपालक भाई, तो आप इस चीज़ को कंटिन्यू दे सकते हैं, उसके बच्चे देने तक आप दे सकते हैं। जब तक आपके पशु बच्चा ना दे तब तक आपको रेगुलर इसको देना ही देना है पशुपालक भाइयों। तो देने की मात्रा मैंने आपको बताया किस तरीके से देना, आधा किलो सुबह, आधा किलो शाम देना है, दो दिन तक देना है, तीसरे दिन बाद आपको साढ़े सात सौ ग्राम कर देना है, ठीक पशुपालक भाई। और जितने भी आप अनाज दे रहे हो उस अनाज में थोड़ी बहुत उसको आप कम कर देना, इसको थोड़ा बढ़ा देना। मान लो आप जो फीड आप अप्लाई कर रहे हो उस फीड को थोड़ा कम कर देना, इस फीड को थोड़ा बढ़ा देना। जब दोनों कॉम्बो करोगे, आप अपने पशु के ऊपर अप्लाई करोगे, आपके पशु का दूध हंड्रेड हंड्रेड परसेंट आपके पशु का दूध बढ़ा हुआ मिलेगा। नाप लेना तौल लेना मेरी गारंटी है। और जिन भैंस का दूध कम हो रहा है, भाई साहब आपसे निवेदन है किसान भाई, आप इस वीडियो को जरूर उन तक शेयर कर दें, ताकि बेचारे की जो भैंस है वो कम दूध दे रही किसान भाइयों का, उनकी भैंस का दूध बढ़ जाए, एस एन एफ फैट बढ़ जाए और भैंस उनकी मोटी हो जाए, तगड़ी हो जाए और समय से वो हिट में आए, समय से वो गाभन हो पशुपालक भाइयों। ये जो फॉर्मूला है पशुपालक आपको कैसे लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर आप बताएं। और मैं आपको बता दूं, आप कोई सा भी फॉर्मूला आप यूज़ कर रहे हो पशुपालक, जो मैं आपको साथ बताता हूँ, आप कोशिश करें हर हमेशा कि आप में डीवार्मिंग जरूर करवाएं। अपने पशु को डीवार्मिंग करवा कर रखें। साथ साथ आप जब डीवार्मिंग करवा दें, आपको लिवर टॉनिक पर डे आपको 50 ग्राम देना ही देना आपकी भैंस को या गाय को। जब एक आप मात्रा पूरी कर लो डीवार्मिंग का, इससे आप देखोगे आपकी पशु का पाचन शक्ति मजबूत हो रहा है, साथ साथ आप उसको जो फीड दे रहे हो उनके बड़े फीड लग रहा है और उनका दूध में बढ़ोतरी हो रहा है पशुपालक भाइयों। आप जो नेचुरल चीज़ उनको खिला रहे हो वो नेचुरल चीज़ आपको देगा वो देगा और आपको दूध बढ़ा के देगा। अगर आपकी कटरी बहुत कम ग्रो कर रही है तो भी आप उसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपकी जो बछड़ियाँ हैं उनके ऊपर अप्लाई करो वो भी बहुत जल्दी ग्रो करेंगी। तो ये जो फॉर्मूला है पशुपालक आपको कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट से बताएं और चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करके जाएं और एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें।
तो पशुपालक आपने मेरी वीडियो कहाँ तक देखा, धन्यवाद। और इस तरह पर अपना प्यार स्नेह बनाए रखें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, आज कितना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।